प्रमस्कार पांच के प्राइम टाइम में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिल्पातों मेर 15 अगस्त 2021 को भारत अपनी आजादी की 75 भी बर्शगाट मनाने जा रहा है तो वहीं इससे एक दिन पहले यानि की 14 अगस्त को हमारा पड़ोसे मुलके पाकिस्तान भी अपनी आजादी का जश्न मना रहा है एक तरफ चाहें ये तारीक हमारे लिए जोश, जश्न और खुश्या लेकर आती है तो वहीं इस तारीक की के साथ एक कभी नख़त में होने वाली टीस भी है टीस ये कि यही वो दिन था जब अखंड भारत के दो टुकडे हुए थे ज्यानि की देश का विभाजन हुआ था 14 और 15 अगस्द 1947 की मध्य रात्री को पाकिस्तान और भारत को अलग-अलग देश का दर्जा देकर आज़ाद खोशित कर दिया गया इस साल जब देश अपनी आज़ादी के 75 साल का जश्न मना रहा है तो वही पिएम नरेंद्र मोदी के एक ट्वीट ने सालों से हर भारतिय के दिल में दबे उस दर्द को उभार दिया जिसे ढोतों सभी रहे थे लेकिन बया कोई नहीं कर रहा था जिहां 14 अगस्त को लोगों के संघर्षों और बलिदान को याद करते वे पिएम नरेंद्र मोदी ने आज ही के दिन विभाजन विभेशिका इसमते दिवस के तौर पर आज का दिन मनाने का एलान कर दिया पिएम ने कहा कि देश के बटवारे के दर्द को कभी भुलाया नहीं जा सकता नफरत और हिंसा की वज़े से हमारे लाखों बहनों और भाईयों को विस्थापित होना पड़ा था अपनी जान गवानी पड़ी थी उन लोगों के संघर्ष और बलिदान की याद में 14 अगस्त को विभाजन विभेशी का इसमति दिवस के तौर पर मनाने का फैस्था लिया गया इसे के साथ मोधी के स्ट्वीट ने राज्टेतिक और सामाजिक हलकों में उबाल भी ला दिया कि आखिर जश्ने के इस मौके पर क्यों याद आया पीए मोधी को विभाजन का धर्द जिसके लिए हमेशा से ही गांधी और नहरू को जिम्मिदा ठेराया जाता रहा इसी पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ कुछ खास महमान भी जुड़ेंगे आज की चर्चा इसी मुद्देपा है और हमारे साथ एक पुराखास पैनल इस मुद्धे पर चर्चा करने के लिए इस समय जुड़ा हुआ है बहुत-बहुत स्वागत है चर्चा किश्रवात सबसे पहले में रामचंद्र राही जी आप ही के साथ करना चाहूँगी विभाजन के इस दर्द को दरसल में आपसे समझना चाहती हूं आपके एक्सपीरियंस से तमाम उन लोगों से जिनसे आपका सरुकार रहा होगा क्या है ये दर्द और आज आज की तारीक में पी ए मोदी ने इस दर्द का जुज़खर किया आप इसे किस तरह से देख रहे हैं मैं 173 से नानी का पुत्र हूँ और जिस समय आजादी हासिल हुई थी उस समय मेरे दर्वाजे पर जो तिरंगा लगाया गया था वो मेरे पिताजी के खून के धबों वाला तिरंगा था उन्हें जुलूस में गोली लगी थी पाह में और अन्य सहयोगियों ने उस जंडे को पट्टी के रूप में इस्तिमाल किया था वो सजो के रखा हुआ था अमारे घर में और वो लगाया गया था लेकिन 15 अगस्त के दिन मुझे याद है अब भी हम बच्चे थे टोपी पहने उस पर तिरंगा का एक छोटा साल पीन के द्वारा जोड़ा हुआ गूम रहे थे नारे लगाते हुए गीत गाते हुए आनन्द का महोल था हवा में ऐसा एहसास था कि हम अब लंबे अरसे की गुलामी के बाद मुक्त हुए है जी उसके साथ साथ ये खबरें आते थी कि किस तरह से पार्टिशन के बाद खुन खराबा हुआ कोई भी समवेदन सील नागरिक कहीं भी खुन खराबा होता है वह प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता यदि वह समवेदन सील है आज अफगानिस्तान में जो हो रहा है हमें उस दिरश्य को भी देख करके तकलीफ हो रही है क्योंकि वहां की जनता तो मारी जा रही है हर परिस्तित में कस जेलती है जनता यह जो संदर भाया है आज के दर्द ज्यादा होना यह भी लास्मी है मुझे एक बच्पन की घटना यादा गी बिच्छों ने डंक मारा था दर्द हुआ दवा हुई भूल गए एक चीज याद रहे कि बिच्छों डंक मारता है दर्द तो भूल ली जाता है आदमी दर्द को याद रखना मैं उचित नहीं मानता दर्द के कारणों को दर्द पैदा क्यों हुआ उसके कारणों को समझना बहुत जरूरी होता है प्रधान मंत्री जी ने ये वुद्गार व्यक्त किया है कि पार्टीशन से नफरत के कारण जो पार्टीशन हुआ उसका दर्थ उसके कारण जो वेदना सहनी पड़ी लोगों के जीमन में जो शोक पूर्ण घटनाएं हुई उनको याद रखना चाहिए मेरा निवेदन है मिहरबानी करके उसकारण को याद रखिए जिसको आप कह रहे हैं नफरत की बात नफरत वह बिच्छू है जिसने डंक मारा था और देश का समाज बटा था किन लोगों ने धर्म आधारित राज्य की अधारना समाज में पैदा की और लोगों को उसके लिए तैयार किया आज आवशक्ता इस बात की है कि नफरत किया जो बीज बोया जा रहा है बोया गया है उसको हम नस्ट करें तभी हम उस दर्द को के प्रतिर न्याय कर सकेंगे गांधी ने स्वाराज्य के दिन कहा था गांधी का दर्द अगर थोड़ा सा भी इतिहास को इमानदारी से याद करें तो हमें वेदना पैदा करता है उन्होंने कहा था आज का दिन उपवास का चर्खा चलाने का और आत्मचिंतन का दिन है स्वाराज्य को जश्न मनाने का दिन गांधी ने तो नहीं माना था लेकिन लोगों के अंदर जो उत्साह और उमंग पैदा हुआ था उसको उन्होंने स्विकर किया था लेकिन ये कहा था कि जो स्थिति है जिस स्थिति से हम गुजर रहे हैं उसको जानने समझने के लिए औ और उस कठिन दोर से मुक्त होने के लिए हमें आत्मचिंतन करना चाहिए तो आज ये 14 अगस्त अगर इस पर आत्मचिंतन किया जाए कि जो नफरत है जिसका राजनितिक इस्तेमाल हर जगह हर कदम पर किया जा रहा है हर संदर्म में किया जा रहा है वह नफरत कैसे हम खत्म करें कभी भी समाज में नफरत का पैदा करना उतेजना बढ़ाना नफरत का उनुमाद पैदा करना राजनितिक हित के लिए वो रास्तर हित के लिए नहीं हो सकता है उसे स्ट्रिकार नहीं किया जाना चाहिए तो आज के दोर में हम तै करें कि ये राजनितिक के लिए नफर का इस्तेवाल उसको एक ताकत बनाने का प्रयास हम नहीं करेंगे बहुत अच्छी आपने बात कही राम चंद्र राही जी हमारे साथ और भी मेहान जुड़े वे हैं अतुल पातिल जी आपके पास आते वे आपका फर्स्ट रेक्शन इस पर चाहूंगी आज पिये नरेंद्र अचंद्र राही जी को जू़कर परनाम करता हूं कि उन्होंने अफरत की वो बात कही जिसके बीच किसने रोये थे यह अशायद नइपड़ी नहीं जानती मेरी पड़ी नहीं जानती मुझ्चे से कुछ लोगों कुछ छोड़कर लेकिन आज उन्होंने जित्ति विनम्रता से बात रखी उसकी सच्छाई में बताना चाहूं 1940 आते आते 1937 के चुनाओं के बाद 1940 आते लाहोर में मुस्लिम लिखा का दिविशन हुआ और 22 मर्च 1940 में 14 पॉइंट रखे गए और उसमें सबसे अहम रिजोलिशन जो पास किया गया वो अलग पाकिस्तान का था वो पाकिस्तान रेमत अली चोधरी वाला नहीं ये महम्मद अली जिन्ना वाला था और महम्मद अली जिन्ना का ये जो ठराव है ये ठराव रखाता फजलूल हक ने बनगाल में जिसके साथ हिंदू महासबा की गड़बंधन था अर। समझ लिजे ये बात नहीं पिड़ी के तक जाना जरूरी है तो उसके बाद ना तो उन लोगों का 1922 के स्वातंता संग्राम से कोई लिनादा था और जब कैबिनेट मिशन का प्लान आया और कॉंग्रेस ने पूरी तरह विभाजन को विरोध कर दिया था उसके बाद इसी 16 अगस्त 1940 को डायरेक्ट एक्षेंड डे डिकलियर किया था ये काला दिन है पूरे मानसव्यता के इतियास में आप समझेए माइग्रेशन के पूरे हिस्ट्री में सबसे जादा माइग्रेशन हुआ था जब हिंदुस्तान का विवाजन हुआ था और हिंदु महासापा RSS ये कहा जाता था हिंदु भारत के राष्टपती सावरकर जी और मुस्लिम पाकिस्तान के राष्टपती जिना जी इस तरह के पोटो भी ये लोग लगाते थे तो ये जो नफरत की बात जो रामचंदर जी ने कई है इसलिए मनें उनको जूपकर सलाम किया कि ये नफरत का द समविदान हमें दिया जो वबंजान समविदान दिया उसने धर्म निर्पेशताता सिकार की और उन सब जो हमारे डिफर typed जो हमारे बीच में अितियासी मत बेश 2030 जयो भी हमारे बीच में एक गलत याद्य ती उन सब को दफना कर हमने वह सब Давถ कर आः इस भारत देश जी करते हैं अरेंद्र मोदी जी तो ये देश के साथ बहुत बढ़ा धोका है बहुत पस्टे बिल्कूल वेलकम नहीं करेंगे हम क्योंकि इसका उद्देश हमें मापता है अगर यह कहते हैं वो कि इस देश की धर्मन इर्प्रेक्टा कोमी एकता विंदू-मुसलिम एकता के के लिए मैं यह दिन याद करता हूं तो हम बढ़ चड़ कर इसका स्वागत करेंगे लेकिन हमें पता है इन्होंने तब भी वही किया था और आज भी कर रहें क्योंकि इनके लिए इनके लिए चुनाव इंपोर्टेंट है चाहे लोग मरें चाहे देश टूटे आमित पुर का पहला चुनाव जो हुआ था वो इसी इसी जखम के उपर हुआ था कि देश का विबाजान हुआ था अंग्रेजों ने हमारे साथ लेकिन उस वक्त जनसंग जो हिंदुमा सभा के बाद जनसंग बना था अरे जनसंग को केवल दशमलों तीन प्रतिशत मद्दान देकर लो करने के चुनाव से जोड़ कर देख रही है ठीक है अमी पुरी जी भी हमारे साथ बीजीपी नेता जुड़े भी हैं उनका मैं रुकर ना चाहूंगी अमी जी प्लेन रिमोदी को भारत पाकिस्तान के विभाजन का उसके दर्द की याद अब क्यूं आई विपक्ष आपकी टाइमिंग पर सवाल उठा रहा है कि बहुत चुनाव की चिंता होती है आपको दर्दवर्द की कोई चिंता नहीं है शिल्पा जी मैं सभी पैनलिस्ट को आज के दिन इसमरण करने के नमन करते हुए मैं इस समय लखनव के शहीद इसमारक के उपर एक कारेकरम के अंदर उपस्तित हूँ और मैं उस धर्ती से बोल लाँ हो जहां कॉंस्टिट्वेंट असेंबली के मेंबर मौलाना हसरत मौानी ने इसी लखनव से कॉंस्टिट्वेंट असेंबली की नुमाइंदगी की थी मैं पेक्छा करता था कि इतियास का जब कभी पुनर मुल्यांकन होगा तो उस मौल्यांकन को करते समय बाकी के पैनलिस्ट जो हैं वो अपने अपने पार्टीजन्ट व्यू रखते होंगे लेकिन मायोपिक व्यू नहीं रखेंगे लेकिन अभी कॉंग्रेस के मित्र को जब मैं सुन रहा था तो मुझे लगा कि मोधी बैशिंग, बीजेपी, पंचिंग और रसेस आपसेशन का जो सडैस्टिक प्लेजर है जो परसंताप है उससे कॉंग्रेस मुक्त नहीं हो पाई और चुनाव से तो कॉंग्रेस कभी मुक्ती ही नहीं हो पाती अब आईए इसके ब्रहत्तर अरायम में कि प्रदानमंत्री ने ये क्यों कहा कल हम 75 साल में अमरत महस्व में प्रवेश कर रहे हैं तो सौभाविक है कि जब हम अमरत महस्व में प्रवेश कर रहे होंगे उसके एक दिन पहले 14 अगस्त का वो दिन भी आएगा जब पार्टीशन की विवीजका हुई थी और वैश्वेक इतियाज में इतना बड़ा डेमोग्रेफिक चेंज पलायन की घटना कभी नहीं हुई एक्सलोडेशन की घटना कभी नहीं हुई अगर उसका इसमरण प्रदानमंत्री ने कर लिया और उन लोगों का उनमें कहीं हिंदू और मुसल्मान नहीं था उस पलायन की तराजदी को सबने भोगा था और उस परपेक्ष में भोगा था जब कॉंग्रेस के अदिवेशन में ये रेजुलूशन हुआ था कि हम रावी के तट पे बैठकर ये सोगंद काते हैं पंडित जवाला नहरू की अगवाई में कि हम पंचनत के प्रदेश को बटने नहीं देंगे वो पंचनत का प्रदेश भी बटा वो दूद भी बटा वो प्यार भी बटा और सीमाओं पर रेखाएं भी आई हम उसके उपर नहीं जा रहें लेकिन उस बटवारे के दर्द के अंदर जिस तरीके से ट्रेनों से कटकर लाशे आई थी दोनों तरफ से लोगों ने अपने जान, माल, इजज़त, आबरू को खोया था अगर एक सारबह, सतंतर राष्ट अपने उन नागरिकों का इस्मरल करना चाहता है जिनोंने आदियदी की विविश्का में अपने प्राणों को खोया तो यह भी चुनाओ का मुद्द है लेकिन सवाल यहाँ पर विपक्ष यह उठा रहा है अमित पुरी जी की 2022 में यूपी चुनाव है हर को जान रहा है 2024 में लोगसभा चुनाव है हर को जान रहा है ऐसे में 2021 में याद क्यों आई अब मैं बताता हूँ यह 1947 में जब देशाजाद हुआ था और 75 साल इस समय आकर पूरे होंगे उस समय किसी ने नहीं सोचा था कि यूपी का चुनाव 2022 में होगा और लोगसभा का चुनाव 24 में होगा इसलिए मैंने कहा इतियास को जब याद कीजिए तो पार्टी जल्ड वियू रख सकते हैं लेकिन मायो पिक वियू मत रखिए यह एक कोइंसिडेंस है कि बाद को यूपी का चुनाव है और 24 में लोगसभा का चुनाव है कि इसके लिए हम आजादी का 75 वे पांद करेंगे जब यह उस में विविश्का को याद नहीं करेंगे ठीक है यह आउट अप कंटेस्ट नहीं है इन प्लेस है ठीक है आवाद से नहीं दबाना चाहरे चलो कहिए मात्मा गंदी जिन्दाबद कहिए अरे आपने आपने जिना जिसके वज़ेस के वज़ेस के वज़ेस के ड्रामे में नहीं आने वाले यह टूल किट नहीं है यह टूल किट नहीं है यह टूल किट नहीं है यह कॉंग्रस बात बात कर चुकी, वीपी सिंग के साथ सेंट केट साइलेंट के खातों का मारा कर चुकी, हमेरे साथ रामचंदर राही जी भी लगता जुरे वे सर, आज कम से कमी जो बहत में नहीं परती, फ्लीज सर, I am requesting both of you, एक सज्जम तरीके से पर भी बात रखने की चाहिए यह कोशिश होनी चाहिए सर, रामचंदर राही जी आप दोनों को सुन रही हैं, राही साब, क्या यही वो बात है, क्या इसी बात का जिक्र, और नफरत की जो बात आपने कही थी, क्या इसी का नतीजा है यह सब कुछ, भही विभाजन के समय बहुत लोगों ने अगर उनके याद में दिवस मनाया जा रहा है, तो क्या सकरात्मक पहलू के साथ आके नहीं पढ़ना चाहिए? इस संदर्व में मैं याद देलाना चाहूँगा, 15 अगस्त को गांधी कहां थे, प्राइस्चित स्वरूप, सामप्रदाइक था कि आग भड़की हुई थे जहां उस आग को बुढ़ा रहे थे, अपने जीवन को दाव पर लगा कर, शांतिका, सद्भाव का वातावरण बनाने की कोशिस में जुटे थे, बिलकुल, जो लोग दर्द से पीडित हैं उस बटवारे के, वो उस समय कहां थे, मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, और यहां की बिवाद के लिए नहीं, अपने अंतरमन से ज़रा पूछे, कि जिस सि कर्सिले से ये लोग हैं, वो उस समय कहां थे, और क्या कर रहे थे, गांधी ने तो इस नफरत को, इस द्वेश के वातावर्ण को समाप्त करने के लिए अपना बलिदान दे दिया, आज अगर राजनितिक इस्तेमाल के लिए फिर उस दर्द को आप उभार रहे हैं, तो एक मनुष्य होने के नाते, मानु होने के नाते, अपनी मानिवियता के साथ भी अन्याय कर रहे हैं, यह मैं कहूंगा, जरूर दर्द है, तो उसका एहसास होगा, उसकी अभिव्यक्त क कैसे करेंगे आप इस पर निर्वर करेंगा, पारिल कमेंट आपका इस पर चाहूंगी, और जो बात रामचंदर राही जी ने भी अभी कही है, कि राजनितिक इस्तिमाल कहने कहीं इस दर्द का होता आया है, कहीं जुस्पते दिवस के जरिए, यहीं तो होने की दुबारा स कोशिश करने की नहीं हो रही है? मैं मानता हूं कि इसके अंदर से लोग इसका विरोद करके इसका राजनितिक करन कर रहे है, अच्छा होता कि सब अपने अपने अस्तर से उनको नमन करते अपने अपने अभिश्वास और अकीदे के आदार पे करते उसका विरोध करके राजनेती करल किया जा रहा है मेरा अखरी कमेंट यही है कि उस गांधी को तीन गोली मारी गई जिसने कहा मेरे लाजपी विवाजन होगा और उस जिन्हा पर एक कंकड भी नहीं फेका काया उसे सवाल भी नहीं पूछा काया तू इस देश का विवाजन धरम के नाम पे क्यो कर रहा है यह वो संगटना है ज अपने हेड़कोटर पे नहीं लगा है यह मुपबत की बात कर सकते हैं यह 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 चुनाओ में हिंदू-Musalman के सिवा दूसरा कुछ भी काव्मी एकता कभी देखा है यह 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 फ्रेज कव्मी एकता कभी देखे इंगे पर हमने कभी देखी है इनके इनके मैनिफेस्टों म इसका उत्तर देना चाहता हूं रन ओर नहीं करना चाहता हूं ज़ली से अमीजी बोल यह जल्दी से भिवंडी की कोड से कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष राहूल गांधी इन्ही कूपरचारों के चलते गांधी मडर के इसके बारे में कूपरचार के चलते जवानत पे रिटिन अभी डेविट देकर मापी पे आए और कोड के अंदर हलाविया पे देकर करके बैट ट्रक कर चुका है कॉंग्रेस का पूर्वध्यक्ष राट प्रवध्यक्ष रखने के लिए तो चलिए में साथ इस खास प्रशकर श्मफिलाल बस इतना ही आपने रही जनतन्तर ट्रीवी के साथ नमस्कार चलिए प्डेट